और अब हम जिस ख़बर का विशेशन करेंगे वो आपके पूरे पईवार के सहथ से जुड़ी हुई खबर है आपको जानकर हैरानी होगी आपके भोजन की धाली मैंसे जरूरी पोशकत्त वो गायब होते जा रहे हैं यानि आप जो खाना खा रहे हैं उससे आपका पेट तो भर सकता है लेकिन पोशन नहीं हो सकता ने इसी वर्ष एक फूड कॉंपोजिशन टेबल तयार किया है जिसके आधार पर इंडियन डायटिक असोसियेशन यानि आई डिये ने भारतिय थाली से जुड़ा एक रिसर्च किया इस रिसर्च के मताबिक पिछले तीस वर्षों से भारतिय भुजन की ताकत और उसके पोशक्तत लगातार कम हो रहे हैं आपने अकसर बड़े बुजर्गों को ये कहते हुए सुना होगा कि पुराने जमाने में भुजन की बात ही कुछ और हुआ करती थी हर चीज शु कि गारेंटी आज के मकाबले कहीं ज्यादा थी आईडिये के मताबिक गेहूं में 9% कार्भो हाइडरेट कम हो चुका है इसके लावा भाजरे में 8.5% कार्भो हाइडरेट कम पाया गया है पिछले 30 वर्चों में मूंग की डाल में आयरन कॉंटेंट 6.1-2% कम हो गया है और दाल के बाद सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली सबजियों को भी चेक कर लीजिए नए जमाने के आलू में विटमिन विटमिन बी आयरन और जिंग की मात्रा में 66 से 73 परसेंट तक की कमी देखी गई तो सेब में आयरन कॉंटेंट पहले के मुकाबले 60 परसेंट कम हो चुका है यानि लो हिमोगलिबिन लोबिन और एनीमिया से पेड़ित लोगों को सिर्फ सेब के भरोसे अब नहीं रहना चाहि है अक्सर का जाता है एक सेब हर रोज खाने से आप स्वस्थ रहते हैं और डॉक्टर से दूर रहते हैं लेकिन इस दोर में एकावत भरोसा करने लाइक नहीं रही क्योंकि सेब के अंदर को शक्ता तो अब कम हो चुके हैं आईडिया ने इस रिसर्ट को तयार करने में क्यावन पोशक तत्वों की जांच की है इस इंस्टूट ने तीस साल पहले भी एक फूड कॉम्पोजिशन टेबल तयार किया था और उस समय के खादेपदार्तों में न्यूट्रिशनल वैल्यू आज की तुला में काफी ज्यादा थी एक्सपर्ट के मताबिक खेतों में प सबजियों और फलों के पोशक तत्वों में भी गिरावट आ रही है भारत की मिट्टी में जिंक की मातरा 43 परसेंट कम हो गई है इसी तरह बोरॉन 18.3 प्रतिशत आयरन 12.1 प्रतिशत मेगनेशियम 5.6 प्रतिशत और कॉपर 5.4 प्रतिशत कम हो गया है जाहिर है जब फसल को पैदा करने वाले खेतों में ही पोशक तक वो कम होंगे तो खाने पीने की चीजों में यूट्रिशल वैल्यू भी कम मिलेगी इस रिसर्च की मताबिक ऐसे अनाज फल और सबजियां खाने की वज़ए से आपके सिहत पर अब फर्क पड़ रहा है असर पड़ रहा है आपका से सो के मताबिक भारत की कुल जन संक्या में 47 करोर से भी ज्यादा लोग कामकाजी हैं लेकिन भारत धीरे धीरे बीमार और ठके हुए लोगों का देश बनता जा रहा है डिसंबर 2015 में आई दी लैंसेट की एक रिपोर्ट के मताबिक सेहत के मामले में पांच ब्रिक्स देशों में भारत सबसे नीचे है ब्रिक्स देशों में भारत के अलावा ब्रजील रश्या चीन और साउथ अपरिका शामिल है 2013 में पूरी दुनिया में बीमार लोगों की कुल संक्या मैंसे 20% भारती है थे भारत में इस वक्त 7 करोड लोग डायबिटीज के शिकार हैं और डायबिटीज के मरीजों की संक्या के मामले में भारत चीन के बाद दूसरे नंबर पर है World Congress of Cardiology के मताबिक सं 2020 तक भारत में होने वाली 40% मौतें दिल से संबंदित बीमारियों के वज़े से होंगी भारत में हर दसमें से एक व्यक्ति किन्नी की बीमारी से पेड़ित है और जादतर लोगों को इसका पता तब चलता है जब उनकी किन्नी 60% तक बेकार हो चुकी होती है यह सारी बातें सुनकर आप चिंतित जरूर हो रहे होंगे आप सोच रहे होंगे कि एक तरफ भारत के ल आज यहालाथ है जो परिस्तितिया है वह कितनी ज्यादा बौकूतिव्धेपल परिशान जैसी है अपने लाएव सिय इस घृबिटेट होते जा रही है ॉनकलتे जा रही है और जिस लेकिन आप से एक सवाल करूं करूं हमारे पुर्वच आप पूछऊ के बारे में पूछ हुआ उनका है उनका स्वास्त करें हमारे से उनकी आई हो अगर कंपेर करें हमारे से कि या मुझे चैट बॉक्स में लिखकर बता सकते कि क्या हमसे हेल्थ में बहुत भेतर थे या उनकी आयूब हमसे ज्यादा थी क्या आप मुझे चैट बॉक्स में बता सकते हैं यह उनकी एज उनकी हेल्थ यह मुझे बहुत बहुत बैतर थी अपने भी सुना होगा कि हमारे नानी जो भी थे उनको कभी शुगर कभी डाइबिटीज उनको पेशर हाट की विबारी कैंसर कुछ नहीं था एक सब्सक्राइब करते हैं बहुत हेल्डी लाइफ जीते हैं जब लुएच्छों केता है वर्ल हैल्ट और्गनाइज़ेशन जब उसमें एक पुरे वर्ल्ड की जब हर कंट्री की एक एवरेज एज जब निकाली उसने तो जो आकड़े आए वह बहुत ज्यादा चोटाने वाले आकड़े थे तो डबलो चुने कहा कि पुरे दुनिया में इस प्रिट्वी पे जिए कंट्री से हमारी जो है उसमें से स वह कहता है कि वहां के जो एवरेज हैं वागे लोगों की वह एराउंड एटी तू नाइंटी के बीच में है यह जैपनीज जो है वह एटी टू नाइंटी यह के असपास जी लेते हैं कि सबसे जो कम आयू की जो लोग हमारे इस प्लैनेट पे जो आज जीप आ रहे हैं वह अंगुला करके कंट्री वहां के लोगों की जो आउसतन आयू जो है वो चालीस से लेके पचास के बीच में है और जब उन्होंने भारत देश का नहीं हमारे देश का जब उन्होंने ए है वह साट से लेके 65 साल के बीच में आज उसकी लाइब हो चुकी है लेकिन यह देश हमारा जो देश पहले ऐसा नहीं था आज हमारे पुर्वजों की जो आयो जो थी हमसे भी ज्यादा थी क्या कोई मुझे बता सकता है चैटबस में लिखता कि आपके दादा पर दादा की अब कि हमारे पुर्वज हमने सूना की मेरे घर मेरे जो पुर्वज थे वो सो साल क्रॉज कर गए तो क्या मुझे बता सकते हैं आपके बी ऐसे कोई पुर्वज थे जिन्नों एक्टी-णाइटी आर आपकी कों तृदी थी आपके दादा थे आपके पर दादा किमीती थी त वाँ वाँ क्या बात है हमारे हमने देखा है कि हर घर में हमारे फुर्वजू कोई 110 110 90 104 चाहिए वाँ जास कि देखिए 102 100 ज्यादा एक हम यह कह सकते हैं अब वह बहुत मुश्किल हो गया है अपने पूछ पहने हर घर में हर पुर्वज हमारे जो फैमिली के पुर्वज थे जिन्हों है डिफिनिटली और सो साथ से ज्यादा इस पूट्वी पे विदायत है वह भी किसी बीमारी के यह लिए का मतलब है कि अज़ घर मेडिकल साइंस इतना तरफ्की किया था और ना इतनी हस्पताल थे वह स्वस्थ हैं तो मेरा सवाल अभी आप से यह हैं जिए वह क्या वजा थी वह क्या रिजन था कि हमारे पुर्वंच हमसे बहुत ज्यादा स्वस्थ थे और बहुत ज्यादा आयू में भी हमसे ज्यादा जीवित उन्हें जीवन बिताया है जल्दी बताइए क्या बदेश्थ कोई कह रहा है है हल्दी फूड वेरी गुड़ क्या बाते फूर्ट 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 एस वेरी गुड़ यह सब्सक्राइब क्या बाते खाना इस प्रीफूड यह सब्सक्राइब सब्सक्राइब हमारे पूर्वस्त है हमारे जो दादा पर दादा जो हमारे थे वह इतना साल बिना बीमारी के इस प्रिफ्री पे जीप आए वह था शुद्ध यह नि ऊठ्डी 550 आए करते थे और जो पानी वह पीते थे वो नेट्रल ग्रांड-वाटर पीते थे वह तो मूए का पानी पीते थे अगर नुटिस पान करते थे यह यह, उसका पानी हम इस्तमाल करते थे और उसका आज को पानी को पीता है कि आज को नभी का पानी को इस्तिमाल करता है कि में नभी का पानी रहा है नहीं और यह आज हमारा जो पानी है वो प्रदुशित हो गया है कियности samples करते हैं तो काश्टिक सोड़ा करते हैं है सारव पानी जहता कहा है तो आपने घर के भगल में स्वेस्ट नंग बना दिया है हर सोसाइटी में हो रहा है और वो पानी दीरे दीरें दीरे हमारे ग्राउंड लेवल की पानी के मिल रहा है हमारी वेस्ट लोर्τε लोर्ट स vacunh हमारे पानी तक पहुंच जाता है और इस वजह से हो क्या रहा है तो जो मिन्राल युक्त पानी था जो था वो धीरे धीरे वह हो गया जिसमें बहुत सारे चीज़ें उसके अंदर आ गई है तो दोस्तों अगर हमारी हेल्थ बिकड़ी है आज अगर हम कम जीता रहें बीमार है तो आज का जो एक तो सबसे प्राइजन पीने का पानी है दूसरा हमारा लीविंग कंडिशन्स हां मावा बॉड़ी मोर दैन एवर बीफोर यानि आज की हमारी जीवन शैली आज का हमारा रहें से उठना बैटना पहले इतना नुपसान नहीं पहुचा है कि इतना आश हमें नुपसान पहुचा रहा है यह जोस्तों डब्ल. व. ग. कहता है कि हलड़ी लाइफ के लिए अगर अको ज्यादा रहना है लंबे समय तक जीविक रहना है तो डब्ल. एचों कहता है तीन चीज़ की आव चीजों पर और तीनों चीजों को आपने शुद फॉर्म में अगर ले लिया तो आप पुरी जिंदगी आप हेल्डी रहोगे पुरी जिंदगी बीमारी आपको नहीं होगी और आप लंबा समय तक इवन आप 90 या 100 तक आप अपनी दादा पर दादा की तरह आप भी जिविद रहे पाएंगे लेकिन अगर देखे हकीकत तो अगर देखे क्या आपको आज शुद हावा मिल पा रही है अगर इसका पर बताओ तो आज हम आपको पॉस्टि कहार मिल रहा है अभी हमने वीडियो देखा उस वीडियो से पता चल गया कि आज लिए और यह आपको शुद पानी मिल रहा है क्या आप 시 पानी पी रहे नहीं देखा गयाsite का पानी सहते और इस और होते हैं वह से पाहड़ होते हैं और साल और नहीं पहाड़ों वह सारे KAT पर चांव करने लूत सारे जानवर करके नहीं करते हैं और पानी हमारे और लिए नहीं किछा है उसालो से रिशाई जालोगे और अंदर से इतनी रस्ट पकट चुकी है वह सारा रस्ट वह सारा जञ आपके घर तक पहुंच जाता है है और पानी बहुत होता है और जैसे पहुंजी ने बता है कि तीडियेस बरबना क्योंकि बारिश का पानी जो होता है उसके अंदर नहीं हो तो डेफिनेटली उसका जो टीडियेस आपको हाड़ी है तोटल डिजॉल्ड सॉल्वेंट इनि उसमें मौजूद क्या-क्या चीज तो दोस्तों यह पानी जो भी शुद नहीं है क्यों है क्यों इसकी जरूरत है क्यों इसके बारे में नहीं जाना जितना प्रोटीन कार्बोहाइडेंस वाइटमीनस इंपोर्टन ने उससे क्ई गुना ज्यादा मिनेंस इंपोर्टन है हमारे लिए हेल्दी लाइफ के लिए तो क्यूं वाइबर्स क्यों जरूरत है यस आज हम आपको आज एक राज बता रहो एक सिक्रेट बता रहो आपके शरीर में वह required मातरा में minerals की requirement में अपके होगी अगर आपके बॉड़ी में required minerals absence है तो आप जितना भी आप वाटामिन खालो जितना भी आप पोशन खालो यह वाश हो जाएगा वो निकल जाएगा आपके body's ने तो minerals करते हैं कि आपके vitamins को activate करते हैं आपके enzymes को activate करते हैं को जब अब करते हैं जब मिल्स होगे तब जाके वाइटमिस आपके स्टम को मदद करेगा। हो जाता है इपिस्जी हो जाते हैं वह वाइटमिस तो ले रहे हैं लेकिन्हीं कर रहे हैं कर सकते हैं तो दोस्तों का इंपोर्णेंस होता है आपके बॉड़ी के अंदर के वाइटामिन्स और एंजाइम्स को रेगुलेट करना उसको युद्ध करना दोस्तों हमारे शाविल को लगते हैं तब जाके हमारा बॉडी अप्टिमुम लेवल पर फंक्शन करता है बतारा कि अगर हम जीरो से अगर हंड्रेट परसंट जो बैटरी आपकी मोबाल के बैटरी जो होती है जैसे आज तक आगर में नहीं तो समझ जाए आपका जो मोबाल का बैटरी जैसे 10 परसंट 20 करता है वैसी आपका बॉडी जो है अगर मिल्स कम रहेंगे तो फंक्शन कम करेगा उतना अप्टिमम लेवल पर काम नहीं करेगा तो लगते ही है तब जाकि आपका बॉडी जो है एक्दम फेट हंड्रेट पर से एक्टिव और बीमारी रही दोस्तों विटामिन चैनोंड भी प्रॉपर्ली यूज्ट विदाओट डपरेट बैलेंस ऑफ मिनेरल इस रुस्तों विटामिन जो है एक सेकेड़ विटामिन जो है तभी पर्फॉर्म कर पाएंगा तभी इसका इस्तमाब हो पाएगा जब तक आपके बॉडी में मिनेरल्स नहीं होगा जिसे मैंने पहले बताया उधान के तोर पे कैल्शियम की इस नीडिट फॉर विटामिन सी यूटिलाइजेशन विटामिन सी के आप ब विटामिन जो है रिजाब हो पाएगा आपके बॉडी में अगर जिंक की कमी है वाइटामिन ए कितना भी खालो को काम नहीं करेगा मैंगेशन चाहिए दोस्तों तब जाकि आप विटामिन इस्तमाल में आएगा और विटामिन ए के लिए आपको एक से लिए चाहिए तब जाके वह विटामिन जो है आपके बॉडी के अंदर काम कर पाएगा उसका पंक्शन जो है उसका बढ़ पाएगा तो हो आपको तो आइडिया कि इसे तो बहुत सारे विटामिन सब इतना बात करें आच वक्त नहीं है इंशाला जब हम दुबारा म लेंगे तो डिटेल में हम और सारे चीजों के बारें बात करेंगे तो एक अंदर के लिए आपको समझ में आना चाहिए कि मिनेश कितना ज़रूरी है कि जितना भी वाइटामिन्स हम खाते है वह तबी यूटिलाइस हो पाएगा जब बॉड़ी में प्रयात मात्रा में मिने हो गये तो वीटेमिन्स की जरूत है हर काम के लिए लगा से वाकिंग कर रहे है त county मैं जरूत है रहे हैं लड़की बहुत जरूरी इसको बहुत नहीं किया जा सकता इसे नजर अंदाज नहीं के सकता है इसको हलके में नहीं लिया जा सकता हर एक्टिमिटी के लिए वैटामेंस बहुत ज़रूरी है तो शरीर के लिए खानी पीम हाता पूर्ण है तो इंपोर्टिंट जो मिनल से उसके थोड़े बारे में आपको जानका जाओंगा जैसे पहला दिल की धड़कन और हाई ब्लड प्रेशर आपको होता है येस जो परिशान है हाट की विमारी से समझ जाएगी उनके बॉड़ी में कोटेशम की बहुत कमी है उसके बाद मैंगनेशिम मैंगनेशिम ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने और हड़ीयों को मश्बूत बनाने के लिए जरूरी है इससे को कंट्रोल करने भी मदद मिलती है मैंगनेशिम हमारी जो नर्वस सिस्टम है यह नर्वस सिस्टम को हेल्दी रखने के लिए मैंगनेशिम बहुत बड़ा रोल प्ले करती है दोस्तों और मैंगनेशिम की कमी की स्थिती में अत्यदिक उतदना फिर म बीज शामीर है और अंशरील में इमोगलोबीन को ठीक रखने पुन की कमी को पूरा करने और कुशिक और तक ऑक्सीजम को चाने का काम करने के लिए बहुत-बहुत-बड़ा रोल प्ले करती है उसके पाद केलिशियम हम सब लोग जानते हैं के बारे में हड़ी हों के जरूरी हमènं माइन से हर ऊर्डन को मैसेज देने हैं ऊसके बास प्रदेर चैसी समस्या हो सकती है हो सकती है लेकिन देने के लिए एक अवश्य खनीज है और इमन सिस्टम को मजबूत बनाने के साथ यह जखमों को भरने वह शरीर के शरीर को शरीर को इसकी कम मातरा में यह स्ट्रेस में तो होते हैं इसको माइक्रों कहते हैं और कम मता में ही जरूत पड़ती है लेकिन यह महतोपुर्ण खनीज में से एक है यह शरीर में खास प्रोटीन को बनाता है जो कुशिकाओ को शर्थी को रोकने में मदद करता है यह और वही कुछ शोदों से इस बात को भी किविश्ट जाने में यह सायक है और सेलिमियम की कमी होने पर मास्पेश या कमज़ूर होने लगती है इससे जोड़ों में दर्द करेंद होना शुरू हो जाता है उसके बौरॉन बौरॉन एक गर्ट्रेस में जैसे मैक्रों में जो हड़ियों कि स्वास्त मस्तिक के कारिया आर्प हमारे Battle सिस्टम को नियुक्रंद करता है और इसके अलावा यहां प्रेस्ट कैंसर कंr से बहुत इंप करने में तो स्वास्ट को सुचारों पूप से काम करने में निवा दिये दोस्तों यह कुछ बहुत इंपोरेंट जिनके बारे में थोड़ा सा पता है और बहुत सब्सक्राइब कि हमारा जो हिमन बॉड़ी है यह लगबग इसमें साट से लगके सतर प्रतिशत पानी होता है और सारे और ब हमारे हाँखों में 95 प्रसंट पानी है हमारे हांट में 75 फ्रसंट पानी है कि कृएंगे यह सारे और अप्सिमिमम लेवल पर कामी नी कर सबने जिकर किया बरे में और आपको बताना चाहूंगा जो थी उसका जो रूटीन था वो डेली योगा करते थी वह करते थी हर चीज करती थी फिर भी उसको हाट अटेक क्यों आया क्यूंकि एक ही रिजन था कि उसका बॉड़ी एसेडिक हो गया था गयता उसके खांट पांग के वजह से सौनी की वजह से कोई ना कोई रिजन होगा जिस वजह से उसको हाट की और कि अधि मिलेगा की का जो पानी हम पी रहे हैं वह पा épisode यह पानी के बड़ी जागत Nur है यह पाणी, का है आप यदि का पानी है यह पानी यह पानी पानी है द्यूरिक दाक्त अगर आपको सारी गंदगी अगर दिखाया देनी है तो एक और डेमो होता है जिससे आपको डिजॉल चीज़े जो है नजर आ जाती है और लगातार यह पानी अगर पीते हैं तो येस यह आपको वहेंग कर निमारी देती है और दुनिया में लोग जो मर रहे हैं सबसे ज्यादा मौते अगर आज आ रही है तो सिर्फ पीने के पानी के वजह से आ रही है दोस्तों और यह जो डाटा में बता रहा हूं यह डाटा का तकरीबन चार या पास साल पहले वाला डाटा है आज और यह डाटा वस्ट हो चूता है लगबर आज 40 लाग से ज्यादा ज खुद कहता है कि वाटरबॉंड डिजेजर वर्ली लिडिंग की लगए आज पहले जैसे रहा नहीं है दोस्तों तो जब पानी में घंदगी आ गई तो हमने क्या किया हमने अपने घर में फिल्टर लगना शुरू किया है जो स्टार्टिंग में जो फिल्टर आते हैं हमारे जिसमें पानी डाल देते थे और मिट्टी अलग हो जाती यह पानी पी लेते थे लेकिन जैसे जैसे बढ़ता गया गंदगी पानी में बढ़ती गई वह टेक्नोलोजी आए जिसको हम कहते हैं यूटी टेक्नोलोजी जो अल्ट्रा वाइट रेस के साथ चलती थी और अपने पानी के अंदर के जो वाइरस जो होते थे सिर्फ उसको डियक्टिवेट करती थी और वह टेक्नोलोजी काफी समय चलती रही लेकिन जैसे जैसे कंटैमिनेशन हमारे पानी का बढ़ता गया वह टेक्नोलोजी भी मार्कर से गायब हो गई आउटडेटेट हो गई और अभी है जिस आज अच्छल रही है लोग जो पानी को अआज इसमाल कर रहे हैं जिस्से पानी को फिल्टर कर सके भी है और यह तरह करती है कि आपके अशुद्र पानी को जिसके लिए बहुत सरी गंदगी है से इसको साफ तो करती है लेकिन साफ करने के दौरान के पोसेस में वह हमारे पानी के अंदर के मौजूद को भी हटा देती यह काम कैसे करती है और इसके अंदर होता है और पानी को प्रेशर से पुष्ट करता है ताकि उस प्रेशर से वह पानी पानी के वह पास हो जाए तो उसके सारी इंप्रिटिस बहार निकल सके दोस्तों वह आरू मेमरें इतने बारीक होते कि आंखों से नजर नहीं आते और इस प्रोसेस में क्या होता है कि गंदर की वारेंस वैक्टेरिया तो निकल ही है लेकिन साथ-साथ में हमारे यूश्पूल मिनेरलस भी गायब होगे दोस्तों त उसमें किसी तरह के पोश्चन नहीं रहा तो यह लंबे समयता कि हमें बहुत ज़्यादा बीमार बनाएगा तो यह मैं नहीं कहता हूं यह हमारे एक डॉक्टर लेनिस पॉलिंग जो दो बार जिनने नोबल प्राइस जिनने मिला और उन्हें फांड आट किया कि जो इंसान बीमार है जिसे डैविटीज है कैंसर है बहुत सब्सक्राइब बीमारी आ है उसकी जब जाज की तो उन्हें फांड आट कि हर बंदे के अंदर कह पानी ना कई मिलेंस की कमी थी जिस वजह से वह बीमारी उसके शरील में आई और वह कहता है कि इनसान का शरीर हो जाता है जब उसको पानी के अंदर ऐसे पानी मिलता जिसमें कोई मिललस नहीं और जिसका बहुत ज्यादा कम है तो शरीर हो जाता है और जब शरीर ऐसी हो जाता है तो उसमें बिमारिया पलबना चालो हो जाती है और वो कहते हैं कि जब किसी भी इंसान का शरीर alkaline है तो दुनिया की कोई भी बीमारी उसके बलब नहीं सकते इवन कैंसर भी alkaline शरीर में रह नहीं सकता उसकी इनकी ये study पर इन्हें nobel prize दिया गया था दोस्तों कैसे होता है तो दोस्तों हमारा चैसे होता है कि भी मैडिसीन खाने की आदर है सर में दर्थ पाने लिए के लिए बौडी में दर्थ ले-बन्द ले-लिया बॉनिए लंबास ऐसे आपके और यह आपके तेरे बादेता है भारत प्रोसेस फूड घाते बरगर पीजा बर्दा समोज अब बहुत सब्सक्राइब बना देता है इसके बाद में पॉलिटेड अई गरते हैं बना देता है उसके एप आप जो स्मोकिं करते हैं आप जो बना देता है उसके बाद चाय टी कॉफी काम लगाता सेवन करता है तो यह बना देता है उसके बाद इलकोहॉल शराब अगर पीते हैं तो यह बनाता है और सबसे खतरनाग एक चीज़ बनाती है वो है हमारा क्या नेन हो बनाता है हमारे पौडी को पी 7 बहुत कम हो जाता है और जीडिक को सुरीर में उसमीमान, हमारे इंटर कर के तरफ परशानी है हर घर में आतराइटी आर्टी हाड़नींग कैंसर प्रीमेचर एजिंग और ना जाने इसी वह सारी बीमारिया जो हमारे पुर्वजों को बहुत पानी हवा शुद होते थी जिस पज़े से उनके बॉड़ी हमेशा अलकलाइन रहते थी उनके बॉड़ी का रहे हमारे साल हमारे वह जैसे वैब किया जा सकता है तो यस दोस्तों हमें विस्तिश को खरनेवाद रहाचैकट करना पड़ेगा ताइंक्व स्क्राइध कि मेन अवीत नत्यों है जो इन सारी प्रॉल्म्स का हम निवारान करके देगा और उसका नाम है वेस्टिश प्राइम कॉंसेंट्रेट्रिट मिनियर टॉप यह दोस्तों यह करता क्या है यह करता क्या यह जो है आपके पीछ को करता है यह आपको प्रवाइड करता है और कहां जाता है कि अगर आपका प्रवाइड का मतलब होता है पोटेंशल हैड्रोजन इसका अगर देखते तो करता है ना इसने ना आपके पीछ से नीचे जब आता रहता है तो आपका बॉड़ी अच्छा रहेगा तो यह स्कील आपको याद अब हम जो है हमारे इस प्रोड़क्ट का एक लाइफ अभी हम देखेंगे और देखने कोशिश करेंगे कि वाकरी हमारा यह प्रोड़क्ट वह वह कितना तो यह करने के लिए मैंने यहां पर जो एक सिरीज जो है लाइड़ बनवाया है उसके बाद हमारे पानी में जो है मिलस के मौजिद्धी होती है कि नहीं होती है वो चेक करेंगे उसके बाद यहां पर हमने एक यूणिवेंसल पी-एच इंडिकेटर जो है वो लिया है जिससे हम अपने पानी का पीएच भी चेक करेंगे और यह जाचने के लिए सबसे पहले जो है मैं मेरे घर का जो है आरो का पानी जो है जो मेरे घर पर लगा हुआ है उसका पानी में यहां पर यूज कर रहा हूं और जिससे हम जाचने कोशिश करेंगी क्या वाकई हमारे पानी में इस होते हैं अभी यहां पर क्यों है यह सिरीज के अंदर मैं पास यह सिरीज जिसमें पॉजटेटीव जो करेंग्शन है जिसको अगर मैं टेस्ट करता हूं तो यह बल जल जाता है और हम स्कूल में पढ़ाता है कि पानी जो है वाटर इस अगर किसी बॉलीवड मूवी में आज़गा होगा कि कोई में टारं आउंड Kir should सब्सक्राइब करने के लिए की जरूत पड़ती है क्योंकि जो है का काम करता है के वजए से ही यह लाइट नहीं जल पा रहे हैं अभी हम यहां पर इस्तेमाल करेंगे पहले में इसके ड्रॉब डालके आपको दिखाता हूं कि क्या यह बल जल पाएगा इस अपने देखा कि सिर्फ एक ड्रॉब से जो है हमारा बल जो है जल गया इससे प्रूब होता है कि य यह देखे बल और जल गया तो अभी यह क्यों जला वह अभी इसलिए जल पाया कि हमने उसके अंदर मिनिल्स प्रॉइड कि जिससे वह एक जगे से बुस्ते जगे मूफ हो पा रही है और यह प्रूफ करता है कि जब हम यह पानी पीते हैं तो यह हमारे बॉड़ी के अंदर पानी का और अगर मार्केट में जो भी पानी अगर आप परचेस करते तो वह एक बाद जरूर लिखते हैं कि इसमें रहते हैं आप बॉटल में लाया हूं और देखते चेक करते कि क्या इसमें भी मिनिल्स है कि जो वह दावा करते हैं कि जो बड़े ब्रैंट करते हैं और जूटयर पप्रक्प्राण करते हैं और नहीं कि यसे म समय नहीं नहीं ठाने हैं और फिरसे अगर मैं इसको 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 जिन्दा करना है मुझे लाइफ करना है तो मैं इसमें क्या करना है हमारे जो है कुछ बुन डाल दूंगा जिसे पानी अभी लाइव हो गया तो दोस्तों मार्केट कोई भी पानी होने तो या कारू का पानी हो अगर उसको लाइफ करना है उसको जिन्दा कर करना है आपकी मदद करेंगे नहीं मार्कें बिल्कुल थी मिह नहीं Him कि भीथ करने की करने के लिए पर तो पर यहां तो स्प्राइट पर इस्तेमल करेंगे उसके बात फिर मैं अपने घर के पानी पर इसके बाद मार्केट में मिलने वाले अ कि पानी पर लेते हैं और यह हम बहुत इस वह आप इस ली आगा की क्लेर होता है जिससे हम पीएच का जो है तो चलिए थोड़ा सब्सक्राइड हम लेंगे अभी हमने ले लिया और अभी जो है यह पीएच इंडिकेटर जो हमें बताएगा कि इसका पीएच वैल्यू कितना है जीरो से पिर रफ्सक्राइब बताएगा इसका जो रंग है तो पताएगे इसका जो पीएच वैल्यू कितना है यह एक प्रिश होता है और अगर लगातार प्योंगे तो आपका कोई भी और गल्री नहीं कर पाएगा पताएगा अमिता बच्छन जो है इसके पहले उनका एक operation हुआ जिसमें उनकी जो छोटी आतड़ी है आत कहते हैं उसको निकाल फेक दिया क्योंकि पहले है अमिताब बच्चन जो है उनको बहुत नुक्सा अभी बीच में जो उनका operation हुआ वह इस वज़े से हुआ कि उनकी जो छोटी जो इंटर स्ट्राइंड थी वह सॉप्ड़िंग पीपी के खतम होगे ती सड़ गई थी उनको निकालना पड़ा यह हमारा सॉप्डिंग काम रिजल्ट उसके बाद अभी ह पानी में भी हम कुछ पीएच इंडिकेटर के जो कुछ द्रॉप में मिलाते हैं और देखते कि अभी इसका रंग क्या हो गया तो मुझे बताइए अभी किस कलर का है यह जो पानी है आरो पानी जली पताइए यह पीला है और इसका पीएच आप तीन या चार के अंदर का पीएच होता है दोस्तों और यह भी बहुत ज़दा एसे डीग है बहुत ज़दा एसे डिएगा और लंबा समयते के अगर आप यह पानी पीओगे न तो यह भी आपको बहुत सरी बिमारी देएगा और यही इंपलेस होने का नतीजा है कि हमें वह दावेटीज हो जाती है तो दोस्तों यह था आरो के पानी कर अभी मार्केट में मिलने वाले पानी उसकी जाज करते हैं और इसमें भी हम अभी कुछ टॉप्स मरें पीएच इंडिकर के एड़ करते हैं और देखते कि इसका पीज कित तो बहुत जदा है कि अभी जो हमने जाच की इस प्राइड जो है बहुत जदा ऐसे रिखें और हमें मार्केट से मिलने वाला जो खरिद किया है वह भी जदा ऐसे रहे हैं यह अभी आपनी बंतों नहीं कर से तकि आरो ज़रूरी भी है कि हमारे पानी की निकाल देता है सो सुटूशन गेरे यह हम जो है भी देखेंगे कि हमारे पीच इस्थारी इस्वारी यह हमारा सीमी को Skills क्या किया सकता है पहले हम देखते हैं हमारव मार्केट में मिलने करा लिख पानी का क्या होता जब हम इसके अंदर स्डेंड एड़ करता है तो इसके सीमीर कि ब्स्ष बुंद जो हमें इसमें मिला देता हूं कि अभी मुझे बताइए अभी किस रंग का हो गया पानी कि बताइए इसका कलर क्या हो गया नीला हो गया यह इसको में दो से तीन पिए से निकाल कर इसको हमने आठ नौ या दस के बीच पिएस में इसको खड़ा कर दिया यह इसको अलकलाइन बना दिया उसके बात अभी हम आरो के पानी के अंदर कुछ बुंदे हम सीमडी के एर करते हैं अभी यह कलर क्या हो गया और यह मुझे लगता है कि नौ यह दस तक यह हमारा जो है इसका पियेचे बन गया यह बहुत जबादा हैं यह आप कि देखते हैं कि आपको ऐसा लगता होगा कि यार चलो सीम्डी है तो सब्रेंग भी हम पीज सकते हैं हम देखते हैं कि क्या वाकई जो सब्रेंग है वह ऐसे डिक से होता है कि सीम्डी डालने से एक दो तीन चार पांच छे बुंदे में डाला हूं लेकिन अगर आप इसका कलर देखोगे वह कभी भी नहीं चेंज होता है अब कितना प्रेंग का सेवन ना करें आपको बहुत नुक्सान पोछाएगा अगर मैं दोनों मिलाता हूं तो यह और ज्यादा अलक्लाइन होता है है लेकिन आप यह अपका आपका अलगांदी चरीर है है लेकिन आप गलती से अपने सॉव्डूटा सब्सक्राइब कर दो कि क्या हो गया हो गया है कि एसे रिभी हो गया सिर्फ थोड़े से से अब इमेजन कर सकते हैं कि सॉफड़िंग कितना हनिका राए तो हो आपको यह जानने को मिला होगा समझ में आ गया होगा कि अब यह जो है कितना पाउफुल है हमारे लिए और हमारे हैल्ट के लिए अभी यह प्रोड़क्ट है इससे स्वास्त और समरुद्धिया दोनों जो है आप पासकते हैं अगर बिजनस के बात करूं मैं अगर इंकम के गर बात करूं अगर आप सिर्फ अगर एक लाग कमाना है अगर आप हर परिवार में सिफ्ब दो यह लागर अगर प्रवाइट करते हैं स्फीन पर इंसको अगल लगबैं तो अगर पोच्छ करते हैं लगब। बीजनस होता है और पता है बीजर शॉंस तो लगबग एक लग की इंकम अपन कर सकते हैं तो अभी मुझे लगता है कि शायद एक लग के लिए ज्यादा करने के जूरूत नहीं है अगर आप सही तरीके से डेमों के साथ प्रॉपर अगर इसको आप लोगों तक पुछाते हैं तो इंकम भी बहुत कमाल किने सकते हैं औ अज एक तरह का जो ब्लैक वाटर जो होता है वह के अंदर इंफ्यूस किया जाते हैं वह में कि कुछ नहीं है और मिनेरल के साथ वह वो उसका इस्तेमाल करते हैं तो भी आज का प्रेजेंटिशन आपके रहे बहुत ही बाहुत इस प्रेसंश और बहुत सा नहीं चीज़ें और यह जो मुझे परवंजी ने आज दिया है उसके बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगा थैंक यू सो मच और कुछ भी है अच्छा इसका कैसे करना इसका किसी भी मेटल वेसल में इसका इसका ना करें आप एक प्लास्टिक का बाटल लीजिए या आपके काश का बाटल ली है और बेजिए करो के इसको आप ले सकते हैं इसके ज्यादा इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं अगर सिर्फ आपको ईपको बाटल ही लग सकते वाकिन कुछ नहीं हो सकता है तो थैंक्य देखेंगे कि आज के दिन अलकलाइन एर्पिरी फैर भी बहुत चल रहे हैं जो तीन लाग चार लाग रुपे की मसीन आती है और हजारो करोड का उन्होंने बिजनस बना लिया है इनके नाम पे मेरे पास भी बहुत लोग डेमो करने आये मुझे भी प्रड़क बहुत अच्छा लगा लेकिन मेरा कंसर उसमें एक ही रा कि जब मैं उसको अपने गर पे लगवा लूँगा और मैं तो 20 दिन गर से बाहर रहता हूँ मैं तो ट्रेवलिंग पे रहता हूँ तो पानी मुझे व चार में यह लेके आया था मुझे जब यह प्री लॉंस हो रहा था तब हमें मिली थी यह बोटल हम हर जगे ले जा सकते हैं मैं एरपोर्ट पर गया तो बोटल लेके गया एरपोर्ट से पानी की बोटल खरीदी उसमें डाला वो पी लिया यानि हम गर का जो 4 लाख रुपे की मसीन भी लगवा लेंगे ना उसको अपने साथ ना पडोसी के आ ले जा सकते ना किसी और के आ ले जा सकते गर पे यह पानी पी सकते हैं लेकिन यह हम हर्चे के ले जा सकते हैं और जो मारा सार्प का वाटर पूरिफायर है वो पानी को एकदम क्लीन करता है उसकी सारी इं जबरदस कॉम्बो बनेगा और आने वाले टाइम में कमपनी ऐसे जबरदस प्रोड़क्त लेके आ रही है आप देखेंगे अभी हमारे आज आ चुकी है जिन्होंने प्रोडक्त यार किया ये यूई से info किया और अपने प्रोडसी का पानी चेक किजिए हर घर में इस की जरूरत है अभी मैंने अपने पुडो से यह पानीमंगवाया उनका चेक करने के लिए अभी मुझे सेल करना है तो मैंने सब अपना पाणिस दो मैं आपका रिवांगर आपका ओढ़ा यह करूंगा तो अभी मैं अभी उनको डेमो दिखाऊंगा और मेरा एक CMD अभी सेल हो जाएगा यह ना बड़ा मज़ेदार मुझे तो एक गेम लग रहा है इसको प्रेग्नेंट वुमेन को नी देना है किड्नी पेशेंट को नी देना और बच्चों को नी देना अठारा साल से नीचे बो साल से उपर इसका इस्तेमाल करना है ओनली फॉर अडल्ट और इसके बगएर दिन में पानी मत पीजिए एक लिटर में साथ से दस बून डालके पीजिए एक गिलास अगर आपने पानी पीना है तो तिन चर बून डालके पी लिजिए और दिन में कम से कम दस गिलास पानी प को छोड़के और pregnant woman को छोड़के किसी को भी दे सकते हैं इसको milk product के साथ नहीं लेना है नहीं दूद के साथ इसको try नहीं करना है milk product के साथ इसको नहीं लेना है इसको हमने पानी में लेना है और साथ में स्टील में या किसी भी मैटल में इसको यूज नहीं करना है काफी लोग स्टील की बोटल इस्तेमाल करते हैं तो स्टील या मैटल में इसको इस्तेमाल नहीं करना है योगेजी बिल्कुल सही लिख रहे हैं खीर में भी नहीं डालना है बोडी में स्टील रोड लगी विए तो फिर ले सकते हैं उसमें कोई प्रोड़म थोड़ी है बाकी तो इसका नुक्षान कोई है नहीं हां जिसको पाइल की प्रोड़म है उसकोब्य बड़ी ठीक करता है जिसका पेट साफ नहीं हो रहा है जिसको लुज मोशन भी लग सकते हैं थोड़ा ज़्यादा लेने से तो जिस दिन आप गहर पर रहें उस प्रशन नुक्षान तो कोई है नहीं इसका ज्यादा ज्यादा ले ले लाप तो एक ही नुक्सान है कि जुलाब थोड़े से लग जाएगा और कुछ नहीं है यह पेट के सफाई हो जाएगी बागी कोई साइड इफेक नहीं है और साथ में आप सोचो जो बिजनस वनेगा में दुआएं भी मिलेंगी लोग इससे इनको इवन जिसको जोएंट स्वेंड की प्रोलम है पैरों में दर्द रहता है मैं खुद इसको लगबग एक बोटल मेरी खतम होगी एक महीने से ले रहा हूं जैसे आप देखरें मेरा ट् उने गया इतना सारा ट्रेवल जब होता है तो और इतनी सारी जब मिटिंग्स करनी पड़ती है तो बहुत रात को पैरों में दर्द रहता था लेकिन जब से मैं इसको ले रहा हूं तो बोडी में एक अलग सी एनरजी भी फिल होती है आप भी एनरजी फिल करेंगे आप इस जिस दिना बारा बजे से पहले दो लीटर पानी पिना शुरू कर देंगे CMD डालके आपकी बोडी से बिमारिया सारी निकल जाएंगी क्योंकि जितने भी हमारे वाइरस है वो एसिडिक बोडी में एक्टिव होते है हमारे जो एलकलाइन बोडी होती है उसमें सारे वाइरस एक कोने में जाके बेड़ जाते हैं तो जब तक आपकी बोडी अलकलाइन रहेगी तो कोई भी वाइरस एक्टिव नहीं होगा चाहे हो कैंसर का वाइरस है कोई दूसरा वाइरस है और जो प्रोडक्ट है यह से पहले जो एंडरसन फैमिली इंडिया में वो सेल कर रहे थी प्रोडक्ट को और इसका MRP था 1658 रुपए वो बोटल भी है मेरे पास और इसका DP था 4500 रुपए और यह लोग इसको खरीद रहते हैं थैंक्स टू वेस्टिज आप सोचिए जो प्रोड़क्ट ओलेडी मार्केट में 1400 रुपए में सेल हो रहा था जिसका MRP 1658 रुपए था हमने Exclusive Rights ले लिए हैं इस कंपनी से और वेस्टिज इसको ले के आया है सिरब 920 रुपए डीपी में सिरब 920 रुपए डीपी में वेस्टिज इसको ले के आया है आप सोचिए कि वेस्टिज हमें एकदम मिनिमम प्रा आपके दूर हुए होंगे परसो मैं आपको बता रहा हूं यह प्रड़क्ट 12 बज़े तक ही आउटक स्टोग होने वाला है आप सुबह सुबह बलकि आपके नीरेस डील जीपी है आज ही जाके ले लो बिल परसो बनवा देना कोई दिक्कत नहीं है तो यह प्रड़क्ट ए हुए वाइटनिंग ट्रीटमेंट ब्रैटनिंग जो ट्रीटमेंट हमारा हIE लगे तो हमें आपने दूसरे दौक्ट Tो जैसे hij कैं कि इसके इलावा क्रीलोयल है अमारा अमारे अंनलह मेरा है लोवे शपील ना है तो उनको भी याद रखना है क्योंकि सारे प्रड़क्ट की जरूरत है और अपने आज प्रडोस के लोग को हेल्दी बनाना है, अपने गर में लोग को हेल्दी बनाना है और सुबह की मिटिंग अब फिर से हम सुरू करते हैं कल भी आपको सुबह आठ हुजे अपने मैक्सिम लोग को इन्वाइट कीजिए कल भी इस कुछ ना कुछ और आपको जानकारी देंगे और रोज यह हमारा डेली डोज, फिर हम सुरू करते हैं तो चलिए आपको काफी जानकारी आज मिली होगी तो बड़ा अच्छा लगा आज की मिटिंग देखके इवन मेरा भी काफी और मुझे भी नोलिज मिली मोसिन जी के तुरू की प्रोडक्ट एकदम मिराकल लेके आने वाला और एक लाख रूपे के चेक अफ ज्यादा दूर नहीं है चार कंसिस्टेंसी करेंगे ना तो सोचो एक किस रेट में आएगा चार कंसिस्टेंसी करेंगे 400 PV आएगे टीम में ऐसे लोग को डेवलप कर देंगे तो ऐसे चुटकी बजा के 10,000 PV आ जाएंगे तो इस महीने को एक मिराकल मंद बनाते हैं अब तक का 2023 का सबसे बड़ा माइना हमारा जनवरी था जनवरी का रेकोर्ड हमें मार्च में बिरेक करना है और अपने साथ दूसरे लोग को भी आइड करना है थेंक्यू सो मच विस्यू वेल थेंक्यू